हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। आज के वीडियो में हम विभिन्न प्रकार से मीथेन गैस के उत्सर्जन और वह कैसे हमारे वातावरण को प्रभावित कर रही है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, ATMOSPHERE में जो मीथेन गैस का एमिशन होता है वह मुख्यतः तीन प्रकार से होता है, जिनमें पहला प्रोसेस होता है जियोलॉजिकल प्रोसेस। दोस्तों, इन जियोलॉजिकल प्रोसेस में onshore, offshore gas seeps, mud volcanoes आदि विभिन्न प्रकार के प्रोसेस शामिल होते हैं। इसके बाद दूसरे नंबर पे बायोलॉजिकल प्रोसेस आता है। इनमें डिकेइंग ऑफ वेजिटेशन और अन्य माइक्रोबियल एक्टिविटीज़ शामिल हैं। और तीसरा जो सबसे महत्वपूर्ण प्रोसेस है वो यूज ऑफ फॉसिल फ्यूल है, क्योंकि इससे सबसे ज़्यादा मात्रा में मीथेन गैस का उत्सर्जन होता है। दोस्तों, मीथेन गैस जो होती है बहुत ही ज़्यादा हाई ग्रीन हाउस गैस होती है, जिसका उत्सर्जन पहले की तुलना में 25 से 40 प्रतिशत बढ़ा है। रिसर्चेज में निकल कर सामने आया है कि जियोलॉजिकल ऑयल और गैस इंडस्ट्री से प्रतिवर्ष एक सौ बहत्तर से एक सौ पंचानवे टेराग्राम मीथेन का उत्सर्जन होता है। दोस्तों, इसमें उत्सर्जित मीथेन का केवल 40 से 60 प्रतिशत जियोलॉजिकल प्रोसेस से, बाकी का इंडस्ट्रियल और फॉसिल फ्यूल से आता है। दोस्तों, साइंटिस्ट ने जब आइस कोर में संरक्षित मीथेन के दो सेंचुरीज़ का अध्ययन किया और प्रेजेंट टाइम का भी एनालिसिस किया तो पाया कि पास्ट और प्रेजेंट टाइम में जो नेचुरल मीथेन का कंट्रीब्यूशन ATMOSPHERE में इंडस्ट्रियल मीथेन की तुलना में बहुत ही कम है। दोस्तों, मीथेन में कार्बन डाइऑक्साइड की तुलना में 80 गुना ज़्यादा एटमॉस्फेरिक वार्मिंग पोटेंशियल होता है। लेकिन दोस्तों, मीथेन एक ऐसी गैस है जो कि वायुमंडल में 10 से 20 साल तक ही रह सकती है, जबकि इसकी तुलना में कार्बन डाइऑक्साइड सैकड़ों वर्षों तक वायुमंडल में विद्यमान रहती है। दोस्तों, इससे निष्कर्ष निकलता है कि जब मीथेन एमिशन में बदलाव होता है तो वह ATMOSPHERE को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है। दोस्तों, 20वीं शताब्दी के मध्य में कोल एक्सप्लोरेशन फॉसिल फ्यूल का यूज़ इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा मात्रा में किया गया था। इसमें 1970 से 1980 के समय मीथेन का लेवल ATMOSPHERE में बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया था और 21वीं शताब्दी के शुरुआती वर्षों में इसमें कमी देखने को मिली, लेकिन 2007 में इसके स्तर में दोबारा उछाल देखने को मिला, जो कि 1980 की तुलना में कहीं ज़्यादा है। मीथेन लेवल के एटमॉस्फेरिक इंक्रीज में आखिर कौन-कौन से फैक्टर ज़्यादा इफेक्टिव हैं, उन पर अध्ययन लगातार लगातार चल रहा है। दोस्तों, अगर ऐसा ही चलता रहा तो 2015 में ग्रीन हाउस गैसों की कटौती के लिए पेरिस समझौता हुआ, उसके लक्ष्यों को पूरा हासिल नहीं किया जा सकता है। सभी जियोलॉजिकल और नेचुरल सोर्सेज से उत्सर्जित मीथेन की गणना करना एक अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य है। दोस्तों, बायोलॉजिकल और जियोलॉजिकल प्रोसेस से उत्सर्जित मीथेन को डिस्टिंग्विश करने के लिए कार्बन 14 का उपयोग किया जाता है, क्योंकि कार्बन 14 की मात्रा बायोलॉजिकल प्रोसेस से जो मीथेन निकलती है उसमें बहुत ज़्यादा होती है, जबकि जियोलॉजिकल प्रोसेस से जो मीथेन का एमिशन होता है वो बहुत ही पुरानी होती है, जिससे उसमें कार्बन 14 का क्षरण हो चुका होता है। जियोलॉजिकल प्रोसेस से उत्सर्जित मीथेन के अध्ययन और मानवीय कारणों से उत्सर्जित मीथेन के अलग अध्ययन के लिए रिसर्चर ने 1750 से 2013 तक के आइस कोर का एनालिसिस किया और इसमें बदलाव देखने को मिल रहा है। औद्योगिक क्रांति से पहले जियोलॉजिकल मीथेन एक दशमलव छः से पाँच दशमलव चार टेराग्राम के बीच था। रिसर्चर ने जब इसकी कुल मीथेन एमिशन से घटाया तो तो इसमें एक सौ बहत्तर से एक सौ पंचानवे टेराग्राम पर ईयर मापा जाने वाला मीथेन मानवजनित स्रोतों से प्रोड्यूस किया जा रहा है, जो कि 25 से 40 प्रतिशत की वृद्धि मीथेन एमिशन में प्रदर्शित कर रहा है। दोस्तों, यह एक बहुत महत्वपूर्ण खोज है, लेकिन इसको पूर्णतः अभी मान्यता नहीं मिली है, क्योंकि आइस कोर की स्टडी से प्राप्त डेटा अभी अत्यधिक सटीक डेटा नहीं माना जा सकता है, क्योंकि किसी स्थान विशेष की परिस्थिति पूरे विश्व की परिस्थिति के बारे में पूरी जानकारी नहीं दे सकती। इसको और अधिक ग्लोबल लेवल पर करने की ज़रूरत है। इन सब स्टडीज़ से एक बात तो सामने निकल कर आ रही है कि फॉसिल फ्यूल का यूज़ वातावरण में मीथेन के लेवल को तेज़ी से बढ़ा रहा है। इस गंभीर समस्या पर पूरे विश्व को ध्यान देने की ज़रूरत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैंने जो भी जानकारी यूज़ की है उसको यूनिवर्सिटी ऑफ रोचेस्टर न्यूयॉर्क के रिसर्चर के द्वारा स्टडी किया गया है। आप जिसको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से पढ़ सकते हैं। वीडियो के बारे में यदि कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख कर भेजें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, मेरा यदि चैनल आपको पसंद आए तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।